Welcome to Vidyakijanani audio video दोनों बनाते हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास से बहुत सारे प्रश्नों को समाहित करके जो यूथ कंपटीशन बुक से है और टीजीटी, पीजीटी या इससे संबंधित जो भी आप लोगों ने फॉर्म डाला है उसमें ये सारे प्रश्न बहुत ही हेल्पफुल होंगे। आप किसी काम को करते हुए सुन सकते हैं और सुन के सारे प्रश्नों को याद कर सकते हैं। चलिए अपने प्रश्नों की तरफ चलते हैं। कुमारपाल प्रतिबोध किसकी रचना है? तो यह सोमप्रभ सूरी की रचना है। कुमारपाल प्रतिबोध सोमप्रभ सूरी की रचना है। पहला पार्ट बन चुका है, ये दूसरा पार्ट है और उसमें भी बहुत सारे प्रश्नों को समाहित किए हैं। आदिकाल से ये प्रश्नों को इसमें रखे हैं और भी जितने भी हिंदी साहित्य से प्रश्न बनने वाले हैं सारे प्रश्न बिल्कुल उस सारे प्रश्नों का निचोड़ है। तो पूरा ज़रूर सुनिए, अंत तक बने रहिए। आपको कैसा यह लग रहा है उसको कमेंट द्वारा ज़रूर बताइए। चलिए जानते हैं कुमारपाल चर कुमारपाल चरित यह रचना हेमचंद्र सूरी की है। कुमारपाल चरित्र हेमचंद्र सूरी की रचना है। कुमारपाल चरित्र हेमचंद्र सूरी की रचना है। हमीर रासो सारंगधर की रचना है। हमीर रासो सारंगधर की रचना है। प्रबंध चिंतामणि मेरुतुंग की रचना है। प्रबंध चिंतामणि मेरुतुंग की रचना है। संदेश रासक के लेखक कौन है? तो संदेश रासक के लेखक अब्दुल रहमान है। संदेश रासक के लेखक अब्दुल रहमान है। अब्दुल रहमान द्वारा लिखित संदेश रासक पहला धर्मेतर रास ग्रंथ है। फिर से सुनिए, अब्दुल रहमान द्वारा रचित संदेश रासक पहला धर्मेतर रास ग्रंथ है। नेक्स्ट है, देसी भाषा में किसी मुसलमान द्वारा लिखित प्रथम काव्य ग्रंथ संदेश रासक है। देसी भाषा में किसी मुसलमान द्वारा लिखित प्रथम काव्य ग्रंथ संदेश रासक है। संदेश रासक एक खंड काव्य है। संदेश रासक कैसा काव्य है? तो खंड काव्य है, जिसमें विक्रमपुर की एक वियोगिनी के विरह की कथा वर्णित है। संदेश रासक एक खंड काव्य है जिसमें विक्रमपुर की एक योगिनी के विरह की कथा वर्णित है। नेक्स्ट है, नरपति नाल्ह ने बीसलदेव रासो नामक रासो ग्रंथ की रचना की। नरपति नाल्ह ने बीसलदेव रासो नामक रासो ग्रंथ की रचना की थी। चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो नामक ग्रंथ की रचना की थी। पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है? तो चंद्रबरदाई की रचना है और बीसलदेव रासो नरपत नाल की रचना है। परमाल रासो जो आलखंड के नाम से जाना जाता है, इसके रचनाकार जगनिक हैं। परमाल रासो के रचनाकार जगनिक हैं और यह परमाल रासो आलखंड के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट है विद्यापति की विद्यापति की पदावली मैथिली हिंदी में रचित होने पर भी बंगला भाषा में प्रभावित है। विद्यापति की पदावली मैथिली हिंदी में रचित होने पर भी बंगला में प्रभावित है। विद्यापति शैव संप्रदाय के थे। विद्यापति कैसे थे? तो शैव संप्रदाय के थे। किस संप्रदाय के थे विद्यापति? तो शैव संप्रदाय के थे विद्यापति। भाषा की दृष्टि से, भाषा की दृष्टि से विद्यापति द्वारा रचित ग्रंथ कौन कौन से हैं? आइए जानते हैं कि विद्यापति के ग्रंथ कौन कौन से हैं। विद्यापति की अवहट्ट भाषा में जो रचना है वो कुछ इस प्रकार है। अवहट्ट भाषा में विद्यापति की जो रचना है वो है कीर्तिलता और कीर्ति पताका। विद्यापति की रचना है कीर्तिलता और कीर्ति पताका और ये अवहट्ट में लिखी गई रचना है। मैथिली में लिखी गई रचना है विद्यापति की, मैथिली में लिखी गई रचना है पदावली और गोरख विजय। गोरख विजय और पदावली यह विद्यापति की मैथिली भाषा में लिखी गई रचना है। संस्कृत भाषा में लिखी गई रचना जो विद्यापति की है वो कुछ इस प्रकार है। विद्यापति की संस्कृत में लिखी गई रचना है शैव सर्वस्व सार। शैव सर्वस्व सार संस्कृत में लिखी गई रचना है विद्यापति की। गंगा वाक्यावली है जो संस्कृत में लिखी गई है और भू परिक्रमा है, भू परिक्रमा, दान वाक्यावली, भू परिक्रमा, दान वाक्यावली, विभाग सार लिखनावली और दुर्गा भक्त तरंगिणी, ये सारे संस्कृत की रचनाएं हैं विद्यापति की। विद्यापति की संस्कृत की रचनाएं कुछ इस प्रकार है, ध्यान से सुनिए, सारे प्रश्न याद हो जाएंगे। शैव सर्वस्व सार, गंगा वाक्यावली, भू परिक्रमा, दान वाक्यावली, विभाग सार लिखनावली, दुर, दुर्गा भक्त तरंगिणी, ये विद्यापति की संस्कृत में ग्रंथ है। नेक्स्ट है बच्चन सिंह ने विद्यापति को जातीय कवि कहा है। बच्चन सिंह ने विद्यापति को जातीय कवि कहा है। बच्चन सिंह ने विद्यापति को जातीय कवि कहा है। नेक्स्ट है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने विद्यापति को श्रृंगार रस के सिद्धवाक कवि कहा है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने विद्यापति को श्रृंगार रस के सिद्धवाक कवि कहा है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने विद्यापति को श्रृंगार रस के सिद्धवाक कवि कहा है। नेक्स्ट है विद्यापति कीर्त विद्यापति कीर्तिलता की रचना भृंग भृंगी संवाद में किया था। विद्यापति ने कीर्तिलता की रचना भृंग भृंगी संवाद में किया था। नेक्स्ट है हेमचंद प्रसिद्ध जैनाचार्य थे। हेमचंद्र गुजरात के सोलंकी राजा सिद्धराज जयसिंह और उनके भतीजे कुमारपाल के राज दरबार में रहते थे। ध्यान से सुनिए, हेमचंद गुजरात के सोलंकी राजा सिद्धराज जयसिंह और उनके भतीजे कुमारपाल के राज दरबार में रहते थे। हेमचंद्र प्रसिद्ध जैनाचार्य थे। हेमचंद्र प्रसिद्ध जैनाचार्य थे। हेमचंद्र प्रसिद्ध जैनाचार्य थे और उनके व्याकरण ग्रंथ का नाम सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन है। सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन है किसकी रचना? तो हेमचंद्र। हेमचंद्र जैन आचार्य थे। हेमचंद्र का यह व्याकरण सिद्ध हेम नाम से प्रसिद्ध हुआ। हेमचंद्र का यह व्याकरण जो था वह सिद्ध हेम नाम से प्रसिद्ध हुआ। सिद्ध हेम में संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों का समावेश किया गया है। सिद्ध हेम में संस्कृत, प्राकृतिक और अपभ्रंश तीनों का समावेश किया गया है। नेक्स्ट है हेमचंद्र को प्राकृत का पाणिन माना जाता है। हेमचंद्र को प्राकृत का पाणिन माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिकाल को चारण काल किसने कहा? तो आदिकाल को चारण काल डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने कहा है। कुमारपाल चरित्र, योगशास्त्र, प्राकृतिक व्याकरण, देसी नाममाला, कोश तथा छंदो अनुशासन हेमचंद्र की महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। हेमचंद्र की महत्वपूर्ण रचनाओं को आइए जानते हैं। कुमारपाल चरित्र, योग शास्त्र, प्राकृतिक व्याकरण, देसी नाममाला, देसी नाममाला कोश तथा छंदोनुशासन हेमचंद्र की महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। नेक्स्ट है सारंगधर कृत सारंगधर पद्धति संस्कृत भाषा में लिखा गया एक पद्य कोश है। सारंगधर द्वारा रचित सारंगधर पद्धति संस्कृत भाषा में लिखा गया एक पद्य कोश है। नेक्स्ट है सोमप्रभ सूरी ने कुमारपाल प्रतिबोध नामक एक गद्य पद्यमय संस्कृत प्राकृतिक काव्य लिखा। सोमप्रभ सूरी ने कुमारपाल प्रतिबोध नामक एक गद्य पद्यमय संस्कृत प्राकृतिक काव्य लिखा। नेक्स्ट है कंडपा चौरासी सिद्धों में सर्वश्रेष्ठ विद्वान तथा सबसे बड़े कवि थे। कंडपा चौरासी सिद्धों में सर्वश्रेष्ठ विद्वान तथा सबसे बड़े कवि थे। कंडपा के गुरु का नाम जालंधरपा था। कंडपा के गुरु का नाम क्या था? तो जालंधरपा था। ये बिहार के सोमपुरी नामक स्थान पर रहते थे। नेक्स्ट है अमीर खुसरो हिंदी साहित्य के किस काल से संबंधित हैं? अमीर खुसरो हिंदी साहित्य के आदिकाल से संबंधित हैं। अमीर खुसरो हिंदी साहित्य के आदिकाल से संबंधित हैं, कवि हैं। अमीर खुसरो का वास्तविक नाम अबुल हसन था। अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? तो अबुल हसन था। अमीर खुसरो निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। अमीर खुसरो निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। अमीर खुसरो को बड़ी अमीर खुसरो को खड़ी बोली हिंदी का आदि कवि कहा जाता है। अमीर खुसरो को खड़ी बोली हिंदी का आदि कवि कहा जाता है। खुसरो ने दिल्ली के सिंहासन पर ग्यारह राजाओं का आरोहण देखा था। खुसरो ने दिल्ली के सिंहासन पर ग्यारह राजाओं का आरोहण देखा था। डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद ने अमीर खुसरो को महाकवि या कवियों की राजकुमार की संज्ञा दी। डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद ने अमीर खुसरो को महाकवि या कवियों में राजकुमार की संज्ञा दी। विद्वानों ने अमीर खुसरो द्वारा रचित ग्रंथों की रचना सौ बताई है। विद्वानों ने अमीर खुसरो द्वारा रचित ग्रंथों की संख्या कितनी बताई है? तो सौ बताई है, जिसमें से प्रमुख ग्रंथ निम्नलिखित हैं। खालिक बारी, पहेलियाँ, मुकरियाँ, दो सुखने, गज़ल आदि इनकी रचनाएँ हैं। अमीर खुसरो की रचनाएँ हैं खालिक बारी, पहेलियाँ, मुकरियाँ, दो सुखने, गज़ल आदि। नेक्स्ट है, दान वाक्यावली के रचनाकार कौन है? तो दान वाक्यावली के रचनाकार विद्यापति है। दान वाक्यावली रचना विद्यापति की है। विद्यापति के गुरु का नाम पंडित हरि मिश्र था। विद्यापति के गुरु का नाम पंडित हरि मिश्र था तथा ये बिहार प्रांत के दरभंगा जिले के बिपसी नामक ग्राम में रहते थे। विद्यापति के गुरु का नाम श्री हरि था, हरिमिश्र था तथा ये बिहार प्रांत के दरभंगा जिले के बिपसी नामक ग्राम में रहते थे। विद्यापति तिरहुत के राजा शिव सिंह और कीर्ति सिंह के दरबारी कवि थे। विद्यापति तिरहुत के राजा शिव सिंह और कीर्ति सिंह के दरबारी कवि थे। नेक्स्ट है, विद्यापति द्वारा रचित दान वाक्यावली एक संस्कृत ग्रंथ है, जिसमें राजा शिव सिंह की वीरता एवं उदारता का चित्रण है। फिर से सुनिए, विद्यापति द्वारा रचित दान वाक्यावली एक संस्कृत ग्रंथ है, जिसमें इन्होंने राजा शिव सिंह की वीरता एवं उदारता का चित्रण किया है। विद्यापति के अन्य संस्कृत ग्रंथ निम्न है। शैव सर्वस्वसार और गंगा वाक्यावली गंगा वाक्यावली, ये भी किसकी रचना है? तो विद्यापति की रचना है। नेक्स्ट है और संस्कृत की रचना है। नेक्स्ट है, विद्यापति ने मैथिली भाषा में पदावली गोरख विजय नाटक की रचना की है।
विद्यापति ने मैथिली भाषा में पदावली गोरक्ष विजय नाटक की रचना की है। कीर्तिलता कीर्ति पताका अवहट्ट भाषा में रचित विद्यापति की प्रमुख रचनाएँ हैं। कीर्तिलता कीर्ति पताका अवहट्ट भाषा में रचित विद्यापति की प्रमुख रचनाएँ हैं। डॉक्टर बच्चन सिंह ने विद्यापति को जातीय कवि कहा है। डॉक्टर बच्चन सिंह ने विद्यापति को क्या कहा है? तो जातीय कवि कहा है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने पदावली के श्रृंगारिक पदों की मादकता को नागिन की लहर कहा है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने पदावली के श्रृंगारिक पदों की मादकता को नागिन की लहर कहा है। विद्यापति शैव संप्रदाय के थे। राजा लक्ष्मण सिंह, राजा लक्ष्मण सेन ने के सभा कवि जयदेव ने बारह सर्गों में कोमल कांत पदावली में गीत गोविंद की रचना की। राजा लक्ष्मण सेन के सभा कवि जयदेव ने बारह सर्गों में कोमल कांत पदावली में गीत गोविंद की रचना की। पद्माकर रीतिकालीन कवि थे। पद्माकर रीतिकालीन कवि थे और उन्होंने प्रबोध पचासा और गंगा लहरी, राम रसायन जैसे ग्रंथों की रचना की है। पद्माकर की रीतिकालीन कवि हैं। पद्माकर कौन है? तो रीतिकालीन कवि हैं और कवि थे और यह इनका रचना है प्रबोध पचासा, गंगा लहरी, राम रसायन। नेक्स्ट है, भूषण ने शिवराज भूषण, शिवा बावनी, छत्रसाल दशक जैसे प्रसिद्ध ग्रंथों की रचना की। भूषण ने शिवराज भूषण, शिवा बावनी और छत्रसाल दशक जैसे प्रसिद्ध ग्रंथों की रचना की। नेक्स्ट है, विद्यापति को कृष्ण भक्तों की परंपरा में नहीं समझना चाहिए, कथन शुक्ल का है। विद्यापति को कृष्ण भक्तों की परंपरा में नहीं समझना चाहिए, यह कथन किसका है? तो रामचंद्र शुक्ल का है। आचार्य शुक्ल ने का कथन है, आचार्य शुक्ल का कथन है, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, जिन्हें उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। नेक्स्ट है, बच्चन सिंह ने विद्यापति को जातीय कवि कहा है। बच्चन सिंह ने विद्यापति को जातीय कवि कहा है। नेक्स्ट है, पदा, निराला ने पदावली के श्रृंगारिक पदों की मादकता को नागिन की लहर कहा है। निराला ने पदावली के श्रृंगारिक पदों की मादकता को निराला ने क्या कहा है? तो नागिन की लहर कहा है।
महा महोपाध्याय हर प्रसाद शास्त्री विद्यापति को पंच पंचदेवोपासक स्वीकार किया है। फिर से सुनिए, महामहोपाध्याय हर प्रसाद शास्त्री विद्यापति को पंचदेवोपासक स्वीकार किया है। नेक्स्ट है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने विद्यापति को श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि कहा है। नेक्स्ट है, सिद्ध साहित्य वज्रयानी सिद्धों के द्वारा रचा गया साहित्य है। सिद्ध साहित्य वज्रयानी सिद्धों के द्वारा रचा गया साहित्य है। इनका संबंध बौद्ध धर्म से है। इनका संबंध सिद्ध क्या है, किसे है, तो बौद्ध धर्म से है। ये भारत में पूर्वी भाग में सक्रिय थे। इनकी संख्या चौरासी, सिद्धों की संख्या कितनी मानी जाती है, तो चौरासी मानी जाती है, जिसमें सरहपा, सबरपा, लुईपा, डोम्बिपा, कुकुरपा आदि प्रमुख है। नेक्स्ट है, सहर सरहपा प्रथम सिद्ध कवि थे। राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी, इन्हें हिंदी का प्रथम कवि माना है। साधना अवस्था से निकली सिद्धों की बाड़ी चर्या गीत कहलाती है। साधना अवस्था से निकली हुई सिद्धों की बाड़ी क्या कहलाती है, तो चर्या गीत कहलाती है। इसमें महासुखवाद तथा ईश्वरत्व की प्राप्ति पर बल दिया गया है। सिद्ध साहित्य में लुईपा सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं। सिद्ध नेक्स्ट है, पृथ्वीराज रासो या चंदर वरदाई की रचना है। पृथ्वीराज रासो चंदर वरदाई की रचना है। बीसल देव रासो नरपत नाल की रचना है। खुमाण रासो दलपत दल, दलपत विजय की रचना है। विजयपाल रासो नाल सिंह की रचना है। जितनी बार दोहराएंगे प्रश्नों को उतनी बार आपका यह प्रश्न मजबूत होगा। तो बार बार रिवीजन करिए। किसी भी सीट को पाने के लिए आपका रिवीजन ही सबसे बड़ा हथियार होता है। तो आप लोग बार बार रिवीजन करिए, दोहराइए बार बार प्रश्नों को और याद हो जाएगा। पृथ्वीराज रासो चंद्र वरदाई की रचना है। बीसल देव रासो नरपत नाल की रचना है। खुमाण रासो दलपत विजय की रचना है। विजयपाल रासो नाल सिंह की रचना है। नेक्स्ट है, आइए जानते हैं कि हिंदी के प्रथम कवि को स्वीकारने वाले कौन-कौन से इतिहासकार हैं और किसको किसने क्या माना है। प्रथम कवि किसने किसको माना है, तो मिश्र बंधु और शिव सिंह सेंगर ने किसको माना है, तो पुष्पदंत को माना है। पुष्पदंत को पुष्य या पुण्य भी कह सकते हैं आप पुष्पदंत को।
मिश्र बंधु ने शिव सिंह सेंगर को प्रथम कवि माना। हिंदी के प्रथम कवि मानते हैं पुष्पदंत को मिश्र बंधु और शिव सिंह सेंगर। स्वयंभू को मानते हैं डॉक्टर रामकुमार वर्मा। प्रथम कवि स्वयंभू को मानते हैं डॉक्टर रामकुमार वर्मा। प्रथम कवि सराहपा को मानते हैं डॉक्टर नगेंद्र और राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन और डॉक्टर नगेंद्र प्रथम कवि मानते हैं सराहपा को। नेक्स्ट है गणपत चंद्र गुप्त मानते हैं शालिभद्र सूरी को। प्रथम कवि मानते हैं शालिभद्र सूरी को गणपत चंद्र गुप्त। गणपत चंद्र गुप्त शालिभद्र सूरी को मानते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी अब्दुल रहमान को मानते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी अब्दुल रहमान को प्रथम कवि मानते हैं। जयदेव सिंह माता प्रसाद गुप्त किसको मानते हैं? प्रथम कवि मानते हैं गोरखनाथ को। जयदेव सिंह माता प्रसाद गुप्त गोरखनाथ को प्रथम कवि मानते हैं। चंद्रधर शर्मा गुलेरी रामा, राजा मुंज को मानते हैं। चंद्रधर शर्मा गुलेरी राजा मुंज को मानते हैं। चंद्रधर शर्मा गुलेरी राजा मुंज को मानते हैं। ट्रिक द्वारा भी आप याद कर सकते हैं। चंद्रधर और मुंज दोनों में माँ की बिंदी लगी हुई है तो एक दूसरे से समझ सकते हैं और ट्रिक द्वारा भी वीडियो बनाते हैं। तो आप लोग ज़रूर जुड़िए, क्योंकि बहुत सारे प्रश्नों को समाहित करके हम ऑडियो बनाते हैं और वीडियो भी बनाते हैं। तो ज़रूर जुड़िए, कैसा लग रहा है उसको कमेंट द्वारा बताइए। फिर से चलिए एक बार सुनते हैं कि प्रथम कवि किसको किसने माना। मिश्र बंधु और शिव सिंह सेंगर ने पुष्पदंत को माना। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने स्वयंभू को माना। डॉक्टर नगेंद्र और राहुल सांकृत्यायन ने सराफा को माना। प्रथम कवि गणपत चंद्र गुप्त ने शालिभद्र सूरी को माना। हजारी प्रसाद द्विवेदी अब्दुल रहमान को मानते हैं और जयदेव सिंह माता प्रसाद गुप्त गोरखनाथ को मानते हैं। चंद्रधर शर्मा गुलेरी राजा मुंज को मानते हैं। नेक्स्ट है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो का जन्म बारह सौ तिरपन ईस्वी में आधुनिक एटा के पटियाली गांव में माना जाता है। अमीर खुसरो का जन्म कब माना जाता है? तो अमीर खुसरो का जन्म बारह सौ तिरपन ईस्वी में आधुनिक एटा के पटियाली ग्राम में माना जाता है। इनकी पहेलियाँ, मुकरियाँ और दो सुखने आदि साहित्य में प्रसिद्ध हैं। इन्हें खड़ी बोली का प्रथम कवि माना जाता है। इन्हें तूतीय हिंद या हिंद का तोता कहा जाता है। इन्हें सितार के आविष्कारक का श्रेय भी दिया जाता है। किसे? तो अमीर खुसरो को। अमीर खुसरो की रचनाएं हैं पहेलियाँ, मुकरियाँ, दो सुखने और गज़ल।
गोरख जगायो जोग, भगत भगायो लोग, यह किसका कथन है? तो तुलसीदास का है। गोरख जगायो जोग, भगत भगायो लोग। सिद्ध सम, गोरख सिद्धांत गोरख सिद्धांत संग्रह के गोरखनाथ को ईश्वर की संतान के रूप में संबोधित किया गया है। गोरखनाथ का सम, समय डॉक्टर राहुल सांकृत्यायन मानते हैं 845 ईस्वी। गोरखनाथ की प्रमुख रचनाएँ आइए जानते हैं गोरखनाथ की प्रमुख रचनाएँ कौन कौन सी हैं। तो डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने गोरखनाथ के 28 ग्रंथों का उल्लेख किया है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने गोरखनाथ के 28 ग्रंथों का उल्लेख किया है। अमनयस्क योग, अमनयस्क अमनयस्क अमनस्क योग और गोरख कल्प, गोरख शतक, गोरख संहिता, महार्थ मंजरी, ज्ञान ज्ञान ज्ञानामृत योग योग चिंतामणि, विवेक मार्तंड, हठ योग, हठ संहिता, ये कुछ इनकी रचनाएँ हैं। अमनस योग, गोरख कल्प, गोरख शतक, गोरख संहिता, महार्थ मंजरी, ज्ञानमृत योग योग चिंतामणि, विवेक मार्तंड और हठ योग, हठ संहिता, ये गोरखनाथ की प्रमुख रचनाएँ हैं। पूरी रचनाएँ हजारी प्रसाद द्विवेदी मानते हैं अट्ठाईस ग्रंथ। गोरखनाथ के कितने ग्रंथों को मानते हैं? तो अट्ठाईस ग्रंथों को मानते हैं। नेक्स्ट है पृथ्वीराज रासो के रचनाकार चंद्र बरदाई। पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन है? तो चंद्र बरदाई है। और इनका जन्म ग्यारह सौ अड़सठ ईस्वी में लाहौर में माना जाता है। चंद्र बरदाई का जन्म ग्यारह सौ अड़सठ ईस्वी में लाहौर में माना जाता है। इनका वास्तविक नाम पृथ्वी भट्ट था। चंद्र बरदाई का वास्तविक नाम पृथ्वी भट्ट था। पृथ्वीराज रासो उनहत्तर समय में विभाजित है, उनहत्तर समय में विभाजित है, जिसमें आदि पर्व समय दसवां समय, बीसवां समय है पदावली समय और सत्तावनवां समय है कैमास बध समय, यानी कैमास बध का वर्णन है। नेक्स्ट है माता प्रसाद गुप्त ने, माता प्रसाद गुप्त और डॉक्टर दशरथ ओझा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने पृथ्वीराज रासो को अर्ध प्रमाणिक माना है, जबकि रामचंद्र शुक्ल और कविराज श्यामल दास इसे अप्रमाणिक मानते हैं तथा श्याम सुंदर दास मिश्र बंधु मोहनलाल विष्णुलाल और पांड्या पृथ्वीराज रासो को प्रमाणिक मानते हैं। ध्यान से सुनिए, सारे प्रश्नों से भी प्रश्न बनते हैं, तो इसलिए आ, सुने रहेंगे तो याद रहेगा।
चलिए आगे प्रश्नों को जानते हैं कि विद्यापति की रचनाएँ कौन कौन सी हैं। आइए जानते हैं फिर से एक बार कि विद्यापति की प्रमुख रचनाएँ कौन कौन सी हैं। तो लिखनावली है, पुरुष परीक्षा, दान वाक्यावली, गया पतलक, वर्णकृत, गया पतलक वर्णकृत, दुर्गा भक्त तरंगिणी, गंगा वाक्यावली, ये सारी रचनाएँ विद्यापति की रचना है। विद्यापति की रचना है लिखनावली, पुरुष परीक्षा, दान वाक्यावली, गया पतलक, वर्णकृत, दुर्गा भक्त तरंगिणी, गंगा वाक्यावली, ये सारी रचनाएँ किसकी हैं? तो विद्यापति की हैं। आचार्य शुक्ल ने पुरानी हिंदी को प्राकृत भाष हिंदी या अपभ्रंश कहा है। आचार्य शुक्ल ने पुरानी हिंदी को प्राकृत भाष हिंदी या अपभ्रंश कहा है। राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी का प्रथम कवि सिद्ध सरहपा को माना है। सिद्ध सरहपा को माना है। नेक्स्ट है, पुष्य या पुंड को हिंदी का प्रथम कवि किस आलोचक ने माना है? पुष्य या पुंड को शिव सिंह सेंगर मानते हैं। शिव सिंह सेंगर मानते हैं प्रथम कवि। शिव सिंह सेंगर मानते हैं प्रथम कवि। श्रृंगार रस के सिद्धवाक कवि हैं, ये किसने माना है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने माना है। विद्यापति को श्रृंगार रस का सिद्धवाक कवि माना है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। यह किस विद्वान का कथन है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है। नेक्स्ट है, कलचुरी राजवंश की सात नायिकाओं के नक्शिक वर्णन से संबंधित ग्रंथ कौन सा है? तो कलचुरी रा, राजवंश की सात नायिकाओं के नक्शिक वर्णन से संबंधित ग्रंथ है राउल वेली, जिसके रचनाकार है रोड़ा कवि। जिसके रचनाकार कौन है? तो रोड़ा कवि है। यह एक शिलांकृत कृति के साथ साथ चंपू का भी है। शिलांकृत कृति मतलब होता है जो पत्थर पे लिखी गई आकृति बनाई गई हो, पत्थर पे आकृति बनाई गई हो। तो यह एक चंपू काव्य है। चंपू काव्य किसे कहते हैं? तो गद्य पद्य मिश्रित रचना को चंपू काव्य कहते हैं। वर्तमान में यह कृति मुंबई के प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय में सुरक्षित है। नेक्स्ट है, अमीर खुसरो को तूतीय हिंद, हिंद का तोता कहा जाता है। अमीर खुसरो की रचनाएं खाली बारी, पहेलियाँ, मुकरियाँ, दो सुखने, गजल आदि।
नेक्स्ट है, हिंदवी शब्द का प्रथम प्रयोग किस इतिहासकार ने किया था? तो हिंदवी शब्द का प्रथम प्रयोग अबू सईद ने किया है। अबू सईद ने किया था। अबू सईद ने किया था। नेक्स्ट है, नेमिनाथ रास यह किसने, किसकी रचना है? तो मुनि सुमतिगण की रचना है। रेवंती गिरिरास यह विजय विजय सेन सूरी की रचना है। श्रावकाचार देवसेन की रचना है और स्थूल भद्र रास यह जिन धर्म सूरी की रचना है। नेमिनाथ रास के रचनाकार है मुनि सुमतिगण। रेवंती रेवंती गिरिरास की रचना है विजय सेन सूरी। श्रावकाचार की रच, किसकी रचना है? तो देवसेन की रचना है। स्थूल भद्र रास या जिन धर्म सूरी की रचना है। चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासों में मुख्यतया कवित्त छंद का प्रयोग किया है। चंद्रबरदाई में पृथ्वीराज रासों में मुख्यतया कवित्त छंद का प्रयोग किया गया। पृथ्वीराज रासों में अड़सठ छंदों का प्रयोग किया गया है। पृथ्वीराज रासों में कितने छंदों का प्रयोग किया गया है? तो अड़सठ छंदों का प्रयोग किया गया था। पौमचर्यु में किसका वर्णन है? पौमचर्यु में राम का वर्णन है। पौमचर्यु में राम का वर्णन है। और यह स्वयंभू की रचना है। पौमचर्यु स्वयंभू की रचना है और इसमें राम का वर्णन है। अमीर खुसरो की पहेलियाँ और मुकरियाँ किस भाषा में है? तो खड़ी बोली में है। अमीर खुसरो की पहेलियाँ और मुकरियाँ खड़ी बोली में है। अमीर खुसरो का वास्तविक नाम अबुल हसन था। अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? तो अबुल हसन था। अबुल हसन था। ये निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। अमीर खुसरो निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। अमीर खुसरो खड़ी बोली के आदि कवि कहे जाते हैं। खड़ी बोली के आदि कवि कौन कहे जाते हैं? तो अमीर खुसरो। ईश्वरी प्रसाद ने अमीर खुसरो को महाकवि या कवियों में राजकुमार की संज्ञा दी है। ईश्वरी प्रसाद ने अमीर खुसरो को महाकवि या कवियों में राजकुमार की संज्ञा दी है। विद्वानों ने खुसरो द्वारा रचित ग्रंथों की संख्या सौ बताई है, जिनमें खालिक बारी, पहेलियाँ, मुकरिया, दो सुखने, गज़ल आदि प्रमुख हैं। डिंगल भाषा का क्या अर्थ है? डिंगल भाषा का क्या अर्थ है? अपभ्रंश के योग में बनी शुद्ध राजस्थानी भाषा को डिंगल भाषा कहते हैं। डिंगल और पिंगल साहित्यिक राजस्थानी के दो प्रकार हैं।
डिंगल और पिंगल साहित्यिक राजस्थानी के क्या हैं? तो दो प्रकार हैं। डिंगल पश्चिमी राजस्थानी का साहित्य रूप है। डिंगल जो है वो पश्चिमी राजस्थानी का साहित्यिक रूप है। इसका अधिकतर साहित्य चारण कवियों द्वारा लिखित है। डिंगल शैली में वीर रस की रचनाएँ, जबकि श्रृंगारिक रचनाएँ पिंगल शैली में रची गई। डिंगल शैली में वीर रस की रचनाएँ और पिंगल शैली में श्रृंगारिक रचनाएँ लिखी गई। अमीर खुसरो का जन्म स्थान कौन सा था? अमीर खुसरो का जन्म बारह सौ तिरपन ईस्वी में एटा उत्तर प्रदेश के पटियाली नामक कस्बे में हुआ था। फिर से सुनिए, अमीर खुसरो का जन्म बारह सौ तिरपन ईस्वी में एटा उत्तर प्रदेश के पटियाली नामक कस्बे में हुआ था। इनके द्वारा रचित ग्रंथ निम्नलिखित खालिक बारी, दो सुखने, पहेलियाँ, मुकरियाँ अमीर खुसरो की रचनाएँ हैं। शुक्ल जी ने, शुक्ल जी के अनुसार हमीर रासो के रचनाकाल कौन है? तो हमीर रासो के रचनाकाल हैं, रचनाकार हैं सारंगधर। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हमीर रासो का रचनाकार सारंगधर को बताया है। सारंगधर किसके रचनाकार हैं? तो हमीर रासो के। आचार्य शुक्ल ने चौदहवीं शताब्दी के ग्रंथ प्राकृतिक पैंगलम, जिसके रचनाकार लक्ष्मीधर हैं। लक्ष्मीधर हैं किसके? तो प्राकृतिक पैंगलम के रचनाकार। विद्यापति ने किस भाषा में काव्य रचना की? तो मैथिली भाषा में। विद्यापति ने किस भाषा में काव्य रचना की है? तो मैथिली भाषा में की है। अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त किया? अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए हिंदवी शब्द प्रयोग किया। हिंदवी शब्द प्रयुक्त किया। कीर्तिलता की भाषा क्या है? तो कीर्तिलता की भाषा है अपभ्रंश या अवहट्ट है। कीर्तिलता की भाषा मिश्रित अपभ्रंश या अवहट्ट है। विद्यापति ने कीर्तिलता में तिरहुत राजा कीर्ति सिंह की वीरता और उदारता का चित्रण किया है। कीर्तिलता की भाषा क्या है? तो मिश्रित अपभ्रंश या अवहट्ट है। विद्यापति ने कीर्तिलता में तिरहुत राजा कीर्ति सिंह की वीरता और उदारता का चित्रण किया है। विद्यापति तिरहुत राजा शिव सिंह और कीर्ति सिंह के दरबारी कवि थे। विद्यापति तिरहुत राजा शिव सिंह और कीर्ति सिंह के दरबारी कवि थे। नेक्स्ट है, पुरुष परीक्षा विद्यापति की संस्कृत में लिखी गई रचना है। पुरुष परीक्षा संस्कृत में लिखी गई रचना है और विद्यापति की रचना है।
ढोला मारू रा दुहा ढोला के पिता का क्या नाम है? ढोला मारू रा दुहा के ढोला के पिता का नाम नल है, राजा नल है। ढोला मारू रा दुहा ग्यारहवीं सदी में रचित कवि कल्लोल की रचना है। ग्यारहवीं सदी में रचित कवि कल्लोल की रचना कौन सी है? तो ढोला मारू रा दुहा है। इसमें राजकुमार ढोला और राजकुमारी मारू या फिर से सुनिए, राजकुमार ढोला, राजकुमारी मारू तथा राजकुमारी मारवाड़ी की प्रेम कथा है। यह लोक प्रचलित प्रेम कथा है, जो राजस्थान में अधिक लोकप्रिय है। यह मूलतः दोहे में रचित है। यह मूलतः दोहे में रचित है, जिसमें कवि कुशल राय ने सत्रहवीं सदी में कुछ चौपाइयाँ जोड़ी हैं। फिर से सुनिए इसको। ढोला मारूरा दुहा में ढोला के पिता का नाम राजा नल है। ढोला मारूरा दुहा ग्यारहवीं सदी में रचित कवि कल्लोल की रचना है। इसमें राजकुमार ढोला, राजकुमारी मारू तथा राजकुमारी मारवड़ी की प्रेम कथा है। यह लोक प्रचलित प्रेम कथा है जो राजस्थान में अधिक लोकप्रिय है। कहाँ लोकप्रिय है अधिक? तो राजस्थान में ही। यह मूलतः दोहे में रचित है। इससे देखिए बहुत सारे प्रश्न तैयार होंगे। यह मूलतः दोहे में रचित है, जिसमें कवि कुशल राय ने सत्रहवीं सदी में कुछ चौपाइयाँ जोड़ी हैं। जितनी बार आप दोहराएँगे उतनी बार आप अपने प्रश्नों को मजबूत करेंगे, तो बार बार दोहराइए। यही सबसे बड़ा आपका बहुत अच्छा हथियार होगा, क्योंकि बार बार रिवीजन करने से सारे प्रश्न याद हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट है, गोरखनाथ का समय ग्यारहवीं सदी है, यह मान्यता किस विद्वान की है? तो गोरखनाथ का समय ग्यारहवीं सदी है, यह मान्यता डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थवाल की है। मिश्र बंधुओं ने इन्हें हिंदी का प्रथम गद्य लेखक माना है। किसे? तो पीताम्बर दत्त बड़थवाल को मिश्र बंधुओं ने हिंदी का प्रथम गद्य लेखक माना है। डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थवाल ने गोरखबानी का संपादन चौदह ग्रंथों में प्रमाणिक मानकर किया है। फिर से सुनिए, गोरखनाथ का समय ग्यारहवीं सदी है, यह मान्यता डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थवाल की है। मिश्र बंधुओं ने इन्हें हिंदी का प्रथम गद्य लेखक माना है। किसे? तो डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थवाल को। डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थवाल ने गोरखबानी का संपादन चौदह ग्रंथों को प्रमाणित मानकर किया है। गोरखनाथ मत्स्येंद्रनाथ के शिष्य थे। नाथपंथी सिद्धों की परंपरा से ही छंट कर निकला है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। नाथपंथी सिद्धों की परंपरा से ही छंट कर निकला है, यह कथन किसका है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। पिंगल मिश्रित भाषा की रचना है पृथ्वीराज रासो। पिंगल मिश्रित भाषा की रचना कौन सी है? तो पृथ्वीराज रासो है।
पिंगल मिश्रित भाषा की रचना है पृथ्वीराज रासो। नेक्स्ट है तिब्बत के तिब्बत के चौरासी सिद्धों की परंपरा कौन से सिद्ध से आरंभ हुई? तिब्बत के चौरासी सिद्धों की परंपरा लुईपा से आरंभ हुई। लुईपा से आरंभ हुई। हिंदी साहित्य का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो हिंदी साहित्य का प्रथम महाकाव्य पृथ्वीराज रासो है। पृथ्वीराज रासो है महाकाव्य। हिंदी साहित्य का प्रथम महाकाव्य पृथ्वीराज रासो है। पृथ्वीराज रासो की रचना चंद्रवरदाई ने अठारहवीं सदी में की। रामकुमार वर्मा ने लिखा है, पृथ्वीराज रासो को डिंगल साहित्य का सर्वप्रथम काव्य कहा जाता है। रामकुमार वर्मा ने लिखा है कि पृथ्वीराज रासो को डिंगल साहित्य का सर्वप्रथम काव्य कहा जाता है। चंद्रवरदाई को हिंदी साहित्य का सर्वप्रथम महाकवि माना गया है। पृथ्वीराज रासो में छप्पे छंदों की बहुलता है। पृथ्वीराज रासो में छप्पे छंदों की बहुलता है। इन छप्पयों के कारण इस ग्रंथ को लोकप्रियता मिली है। डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने अपने ग्रंथ हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास में शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने अपने ग्रंथ हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास में शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि माना है। नेक्स्ट है, गोरखनाथ और उनका युग, रांगेय राघव। हिंदी काव्य में निर्गुण संप्रदाय ये पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल की है। नाथ संप्रदाय हजारी प्रसाद द्विवेदी और सिद्ध संप्रदाय यह।